अमश्कार दर्शको आप सभी लोगों का मेरे यूटूब चेनल में बहुत बहुत स्वागत है श्री शिवाई नमस्तु भ्यम दर्शको मंगलवार का दिन भगवान हनुमान जी की पूजा के लिए बेहत ही खास माना जाता है इस दिन भगवान हनुमान की बजरंग बली की पूजा की जाती है इस दिन हनुमान जी की पूजा करने से कुछ विशेश उपायों को करने से किसी भी काम में आ रही बाधाएं दूर होने लगती है हनुमान जी को भगवान शिव का ही रुद्र अफ़तार माना जाता है मंगलवार के दिन हगर हम भगवान को प्रसंद करने के लिए कुछ उपाई करें तो भगवान अवश्य प्रसंद होते हैं बजरंग वली हमारी अवश्य ही सुनते हैं मंगलवार को सुबह इसनान करने के बाद हनुमान जी को चोला आप जरूर चड़ाए हनुमान जी के मंदिर जाए और गुड और चने का भोग अवश्य लगाए और मंगलवार के दिन मैं आपको एक उपाय बताने वाली हूँ वह उपाय आप करियेगा आपके जिवन में आ रही समस्याए अवश्य दूर होंगी और आपके जो भी मनुकामना है वह भी बजरंग वली अवश्य ही पूर्ण करेंगी आपको क्या करना है बढ़ की पत्ते का प्रयोग है उप्योग है आप वह करियेगा प्रयोग मंगलवार की दिन सुभा इसनान की बाद बढ़ की पेड़ का पत्ता तोड़ कर घर लाएं उसे साफ पानी में धुलकर भगवान हनुमान जी के सामने रखें और पूजा करें फिर उस पत्ते पर केसर से श्रीराम लिखें और उसे अपने पर्स में आप रख लें भगवान बजरंग बली का ध्यान करते हुए आप उनसे प्रातना करें कि वह आपके सारे काम बना दी ऐसा करने से आपको कभी भी धन की कमी नहीं होगी और आपके सारी मनुकामनाई पूरी होगी ध्यान रखे कि पत्ता सूखने पर उसे गंगा में प्राहाईत आप अवश्य कर दें और दूसरे मंगलवार को आप ऐसा ही उपाय करके फिर से वह पत्ते को अपने पर्स में रख सकते हैं मंगलवार के दिन पीपल के पेड़ की पूजा करना भी बहुत ही शुमाना जाता है ऐसा कहा जाता है कि पीपल के पेड़ में सभी देवताओं का वास होता है इसलिए मंगलवार के दिन हमें पीपल की पेड़ की पूजा अवश्य करना चाहिए और अगर आप कर पाएं तो उसमें जल अवश्य ही चड़ाए पीपल की पिर पर ऐसा करने से आपके सभी कस्ट दूर होते हैं और आपकी भगवान अवश्य ही सुनते हैं धन्यवाद दर्शकों आपको मेरा यहाँ वीडियो कैसा लगा आप मुझे कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएगेगा और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकान को आप प्रेस कर दी जिसने मेरी जो भी वीडियो जाएंगी वो सबसे पहले आप तक पहुँच जाएंगी धन्यवाद दर्शकों श्री शिवाई नमस्तु भ्यम